हरे कृष्णा, आप सभी पर कान्हा जी की कृपा सदा सर्वदा बनी रहे। सभी नक्षत्रों में जो पुष्य नक्षत्र होता है उससे सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। ये शुभ मुहूर्त खरीदारी करने के लिए या किसी भी नई वस्तु को खरीदने के लिए या प्रॉपर्टी आदि खरीदने के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। पुष्य नक्षत्र के दिन जो भी हम काम करते हैं उसका उत्तम फल प्राप्त होता है। अगर आप कोई नई वस्तु खरीदना चाहते हैं और चाहते हैं कि उसका फल आपको जन्म जन्मांतर तक मिलता रहे तो आप उसे पुष्य नक्षत्र में खरीद सकते हैं। हिंदू धर्म में बहुत सारे व्रत, पर्व और त्योहार हैं। सभी का अपना अपना अलग अलग महत्व होता है और इन सभी पर्वों में मुहूर्त का विशेष महत्व होता है। हर शुभ कार्य को करने के लिए अलग अलग मुहूर्त होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे मुहूर्त भी होते हैं जो हर कार्य करने के लिए बहुत ही खास माने जाते हैं और इन्हीं में से एक नक्षत्र, एक मुहूर्त होता है पुष्य नक्षत्र, जिसे खरीदारी से लेकर अन्य सभी शुभ कार्यों को करने के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। पुष्य नक्षत्र को सभी 22 नक्षत्रों का राजा माना जाता है, इसलिए ये अत्यंत ही शुभ नक्षत्र है। भगवान श्री राम का जन्म नक्षत्र होने के कारण इस नक्षत्र का जो महत्व है वो और भी अधिक बढ़ जाता है। पुष्य नक्षत्र जब गुरुवार के दिन या रविवार के दिन होता है तो गुरु पुष्य और रवि पुष्य संयोग के नाम से जाना जाता है। और ये जो दो शुभ मुहूर्त हैं, दो शुभ संयोग हैं, ये हर प्रकार के कार्यों को करने के लिए श्रेष्ठ मुहूर्त माने जाते हैं। अगर आपके मन में कोई भी मनोकामना हो तो उसकी पूर्ति के लिए आपको रवि पुष्य नक्षत्र के दिन कुछ खास उपाय करने चाहिए जिनका आपको जरूर फल मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको रवि पुष्य नक्षत्र के दिन किए जाने वाले कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण उपायों के बारे में बताऊंगी, इसलिए अगर हो सके तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। सबसे पहली बात तो रवि पुष्य नक्षत्र के दिन माँ लक्ष्मी जी का स्थायी वास यदि आप चाहते हैं तो धन प्राप्ति के लिए आप उपाय कर सकते हैं। रवि पुष्य नक्षत्र में आप माँ लक्ष्मी जी के धन प्राप्ति के मंत्र का, यानी ओम श्री महालक्ष्मी नमः, इस आसान से मंत्र का यदि आप 108 बार जाप करते हैं तो आपके लिए धन के जो मार्ग हैं वो खुल जाएंगे। आपके घर में सदा सर्वदा धन, सुख, समृद्धि का भंडार भरा रहेगा। माँ लक्ष्मी जी को कमल का फूल बहुत ही प्रिय है, इसलिए उनकी पंचोपचार विधि या षोडशोपचार पूजा में कमल का फूल और सफ़ेद मिठाई माँ लक्ष्मी जी को आप अर्पित करें, आपकी जो भी धन संबंधी समस्या है वो दूर हो जाएगी। अगर आप जानना चाहते हो कि पंचोपचार विधि क्या है या षोडशोपचार पूजन क्या है तो उसकी अलग से वीडियो आपको हमारे दूसरे चैनल पर मिल जाएगी, जिसे आप कम्युनिटी पोस्ट में चेक कर सकते हैं।
आज के दिन जो भगवान शिव को हम पुष्प अर्पित करते हैं आंकड़े का, उसके पौधे की पूजा की जाती है। यदि आप आंकड़े के पौधे के नीचे एक खास उपाय करते हैं तो उस उपाय को करने से आपकी चाहे वो विवाह संबंधी समस्या हो, संतान से जुड़ी कोई समस्या हो, या आपकी नौकरी से जुड़ी कोई समस्या हो, या आप अपना घर बनाना चाहते हो, बहुत कोशिश बहुत मेहनत करने के बाद भी आपके पास इतना धन इकट्ठा नहीं हो रहा हो कि आप अपने लिए घर नहीं बना पा रहे हो, तो रवि पुष्य नक्षत्र के दिन पूर्ण श्रद्धा और मन में विश्वास रखकर आपको एक उपाय करना चाहिए। इसके लिए आपको एक आटे का दीपक बनाकर, जिसमें आप घी या तिल के तेल का प्रयोग कर सकते हैं, उसमें आप रुई की बाती लगाएं और साथ में पांच डली गुड़ की लेकर जाएं। आपको इस उपाय को अपने घर से बाहर करना है। अगर आपके घर में छत पर, बालकनी में, कहीं पर भी आंकड़े का पौधा लगा हुआ है, आमतौर पर लोग घर पर भी आंकड़े का पौधा लगा लेते हैं क्योंकि ये बहुत ही शुभ माना जाता है। भगवान शिव को और भगवान गणेश जी को आंकड़े के फूल अर्पित किए जाते हैं। लेकिन आपके घर में यदि पौधा है तो आपको घर में इस उपाय को नहीं करना है। आपके आसपास आपको ये पौधा जरूर मिल जाएगा, बस थोड़ा सा आप ध्यान से ढूंढ लेंगे तो आपको ये पौधा मिल जाएगा। आप दिन में जिस समय भी रवि पुष्य नक्षत्र होगा, शुभ मुहूर्त मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगी, तो उस पुष्य नक्षत्र में आप इस उपाय को जरूर करें, आपको निश्चित ही फल प्राप्त होगा। तो आप क्या करेंगे, जो दीपक आप लेके जाएंगे तो उसे आप आंकड़े के जो पौधा है उसके नीचे रखकर जलाएंगे। पहले वहां पर थोड़ी सी आप साफ सफाई कर लीजिए, एक लोटे में जल लेकर जाइए, वहां पर जल छिड़क कर पवित्र कर लीजिए, थोड़े से अक्षत जरूर लेकर जाएं और आंकड़े के पौधे के नीचे सबसे पहले गंगा जल छिड़क कर पवित्र करें, थोड़े से अक्षत बिछाएं और उसके ऊपर आपको दीपक लगाना है। दीपक जलाने के साथ ही आपको गुड़ की जो पांच डली है वो भी दीपक के चारों ओर रख देनी है। फिर आपकी जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए आज के दिन आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश और फिर भोलेनाथ का ध्यान करें और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए आप सच्चे मन से प्रार्थना करें। जैसी आपके मन में इच्छा हो वो इच्छा आपकी जरूर पूर्ण होगी, बस आपको मन में विश्वास रखना है। ध्यान आपको यही रखना है कि जब आप दीपक जलाते हैं तो पीछे पलटकर वापस आपको नहीं देखना होता है, क्योंकि जब रविवार के दिन पुष्य नक्षत्र का संयोग होता है तो उसे रवि पुष्य नक्षत्र कहते हैं। इस दिन सूर्य देवता की पूजा की जाती है। रविवार का दिन सूर्य देवता को समर्पित होता है और पुष्य नक्षत्र के देवता हैं देवगुरु बृहस्पति। इसलिए आज के दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद सूर्य देव को तांबे के लोटे से अर्घ्य जरूर दें। अगर आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार का कोई दोष है, खास तौर पर अगर आपकी कुंडली में सूर्य ग्रह से कोई दोष है, तब आपको तांबे के लोटे में कुमकुम और लाल रंग का फूल डालकर सूर्य देवता को अर्घ देना चाहिए। बहुत ही शुभ और चमत्कारी प्रभाव आपको जीवन में जल्दी देखने को मिलेगा।
दूसरा उपाय है माँ लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए, तो रवि पुष्य नक्षत्र के शुभ संयोग में अगर आपके घर में दक्षिणावर्ती शंख है तो उसमें जल भरकर आप माँ लक्ष्मी जी को अर्पित करें। इसके बाद आप दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर रख दें, रात भर रखा रहने दें और अगले दिन सुबह सवेरे उस जल का छिड़काव अपने घर में हर कोने में करें और जो बाकी बचा हुआ जल है उसे किसी खाली गमले में या फिर किसी पौधे में आप अर्पित कर दें। ध्यान रखें, तुलसी जी के पौधे में ये जल आपको अर्पित नहीं करना है। इसके अलावा एक खास उपाय और है जिसे यदि आप करते हैं तो आपकी हर इच्छा पूर्ण हो सकती है। रविवार के दिन लाल कपड़े में आप गेहूं और गुड़ बांधकर अगर दान करते हैं, दान किसी योग्य जरूरतमंद व्यक्ति को ही देना है। इसके लिए आप गेहूं की सात छोटी-छोटी डलियां एक लाल कपड़े में बांध लें और अलग से दूसरे लाल कपड़े में आप गेहूं बांधें और उसी जो गेहूं की जो पोटली है उसमें आप, जिसमें आपने गुड़ बांध कर रखे हुए हैं, उस पोटली को डालकर आप किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दे सकते हैं। अगर किसी भी लड़के या लड़की के विवाह में बाधा आ रही हो, आपका विवाह समय पर नहीं हो पा रहा हो, बहुत सारी अड़चने आ रही हो, तो रवि पुष्य नक्षत्र से आप एक दिन पहले केले के पेड़ की जड़ को आमंत्रण देकर आएं, उन्हें निमंत्रित करके आएं कि हम आपको लेने के लिए कल आएंगे। और इसके बाद रवि पुष्य नक्षत्र में आप पहले केले के पेड़ का पूजन करें। जिस पेड़ की जड़ को आप आमंत्रित करके आए थे उस जगह पर आपको रवि पुष्य नक्षत्र में पूजन करना है। पूजन आपको कैसे करना है, एक लोटे में आपको जल भरना है, उसमें आप एक चुटकी हल्दी डालें, एक मुट्ठी चने की दाल और एक गुड़ की डली डालें। इस प्रकार से आप फिर केले के पेड़ की जड़ का पूजन करें और पूजन करने के बाद केले के पेड़ की जो जड़ है उसमें से आप थोड़ी सी जड़ को उखाड़ कर घर ले आएं। घर लाकर इस जड़ को पहले गंगा जल से, फिर कच्चे दूध से और उसके बाद फिर से गंगा जल से धोकर उसके बाद हल्दी से पूजन करें। यानी कि जड़ पर आप हल्दी लगाएं और उसके बाद इस जड़ को पीले कपड़े में बांधकर अपनी दाहिनी भुजा में बांध लें। अगर आप दाहिनी भुजा में नहीं बांध पाते हैं तो फिर चांदी का एक ताबीज बनवा लें। चांदी का ताबीज नहीं बनवा पाते हैं तो आप बिल्कुल सिंपल तरीके से भी इसे अपने गले में बांध सकते हैं। जैसे आप आमतौर पर ताबीज गले में पहनते हैं माला के रूप में, तो लाल कलावे का प्रयोग आप करें और लाल कपड़े में इस जड़ को ताबीज की तरह से बांध लें और अपने गले में पहन लें। ऐसा करने से आपका विवाह बहुत जल्दी और बहुत अच्छे पार्टनर के साथ हो सकता है। आपका जो आने वाला दाम्पत्य जीवन है वो भी बहुत सुखद रहेगा। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, तो आज के दिन यानी रवि पुष्य नक्षत्र के शुभ संयोग में आपको दक्षिणावर्ती शंख अपनी दुकान में, जिस जगह पर आप पूजा करते हैं, यानी कि जो मंदिर आपने अपनी दुकान में बनाया हुआ है, तो वहां पर आपको स्थापित करना है। ऐसा करने से आपका जो बिजनेस है, आपका जो भी व्यापार है, उसमें आपको लाभ होने लगेगा।
रवि पुष्य नक्षत्र में श्री यंत्र की स्थापना करना बहुत ही शुभ फलदायी होता है। इस दिन आप शुभ मुहूर्त में श्री यंत्र लाकर घर में स्थापित करें। ऐसा करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होगी, परिवार के लोगों की आयु बढ़ेगी और सभी स्वस्थ और निरोगी रहेंगे। अगर परिवार में कोई सदस्य लगातार बीमार रहता हो या कोई सदस्य ऐसा हो जिसे बहुत जल्दी नजर लग जाती हो, तो रवि पुष्य नक्षत्र के दिन तांबे के लोटे में जल भरकर जो भी रोगी व्यक्ति है या जो भी ऐसा सदस्य परिवार में है उसके बिस्तर के नीचे रात भर रखा रहने दें। सुबह होने पर ये जल ले जाकर आप किसी भी चौराहे पर, सुबह ध्यान रखें सूर्योदय से पहले आपको ये काम करना है, किसी भी चौराहे पर आप चुपचाप डाल कर आ जाएं। ध्यान रखें जब आप ये जल किसी चौराहे पर डालते हैं तो वापस आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है और ना ही किसी से बात करनी है। बिल्कुल मौन रहकर आपको इस उपाय को करना है। अब यहाँ पर आपको एक बहुत ही काम की बात ध्यान में रखनी है कि आप रवि पुष्य नक्षत्र के शुभ मुहूर्त में, शुभ संयोग में कोई भी नया काम शुरू कर सकते हैं। अगर आप कोई नई नौकरी करना चाहते हो तो ये दिन आपकी शुरुआत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हो तो नया बिजनेस आज के दिन से शुभारंभ करें। शुभ फलों की प्राप्ति आपको हमेशा होती रहेगी। संतान संबंधी कोई समस्या है, संतान नहीं हो रही हो, कोई खास उपाय आपको करना हो, आज के दिन आप करते हैं तो आपको उसका फल अवश्य ही प्राप्त होगा। यानी कि देखा जाए तो चाहे आप नए वाहन खरीदना चाहते हो, सोना चांदी गहना कुछ भी खरीदना चाहते हो, कोई भी काम यदि आप चाहते हो कि जिसका शुभ फल, जिसका हमेशा अच्छा फल आपके जीवन में मिलता रहे और खरीदी गई वस्तु से आपके घर में सुख समृद्धि के भंडार भरे रहें, कभी कोई आपको नुकसान न लगे, तो आप रवि पुष्य नक्षत्र में कर सकते हैं। लेकिन रवि पुष्य नक्षत्र में एक ऐसा काम है जो नहीं किया जाता है और वो काम है विवाह। शादी विवाह के लिए रवि पुष्य नक्षत्र को शुभ नहीं माना जाता है। कुछ विद्वानों के अनुसार पुष्य नक्षत्र को ब्रह्मा जी का श्राप मिला हुआ है, इसलिए विवाह को छोड़कर अन्य कोई भी कार्य इस नक्षत्र में आप कर सकते हैं। अगर आप अपने जीवन में सभी सुख समृद्धि प्राप्त करना चाहते हैं तो आज के दिन आप अपने हाथ से कुछ ना कुछ दान जरूर करें। गर्भवती महिलाएं यदि घर में हैं तो उनके हाथ से आप मौसमी वस्त्रों का, मौसमी फलों का या फिर मौसमी सब्जियों का दान करा सकते हैं। अन्न का दान महादान बताया गया है। अन्न का दान करने से गर्भवती महिलाओं का जो गर्भ है, जो होने वाला शिशु है, वो बहुत ही भाग्यशाली बनता है। इसलिए आज के दिन आप इस प्रकार के काम जरूर करें। अब जानिए शुभ मुहूर्त के बारे में। इस बार दिवाली से पहले पुष्य नक्षत्र के साथ ही अष्ट महायोग का यानी आठ महायोग का दुर्लभ संयोग भी बन रहा है। 400 साल बाद ऐसा संयोग बना है जब शनि पुष्य योग और रवि पुष्य योग के साथ अष्ट महायोग बन रहा है। शनिवार के दिन यानी 4 नवंबर को शनि पुष्य योग प्रारंभ होगा सुबह सात बजकर अट्ठावन मिनट से और रवि पुष्य योग 5 नवंबर रविवार को सुबह दस बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा।
इन दो दिनों में शनि और Ravi Pushya Yog के अलावा आठ और शुभ योग बन रहे हैं। चार नवंबर को पुष्य नक्षत्र के साथ शंख, लक्ष्मी, शश, हर्ष, सरल, साध्य, मित्र और गज केसरी योग बन रहे हैं। इन सभी शुभ योगों के साथ ही पुष्य नक्षत्र के स्वामी शनिदेव अपनी ही राशि में रहेंगे। इन शुभ संयोगों में की गई खरीदारी और प्रॉपर्टी में निवेश या फिर किया गया कोई भी खास उपाय आपको जरूर फायदा देगा। उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।